आपी बताओ, कोई दो गुना मुल्य देगो, तो हम सीगर ही तन्वान बन जाएंगे की न? पर कोई दो गुना मुल्य देगो ही क्यों? हो सकता है कि उनके पास अधिक धन हो, या उनकी तीजोरी में समान आ रहा हो, या फिर उन्हें बलाई करने का रोग हो, हमें तो आम खाने से मतलब है ना नंगराज, गुटलिक इनके हमें क्या लेना देना? मैंने तो निर्ने ले लियो है, कि उसकी सर्थ मान लोगी, बस नारान को साक्षी मान कर जब प्रन ही तो लेना है, कि सारा का सारा दूद, घी, माखन अपसे केवल उन्हीं को देना है मैंने? बस इत्ती मांग रखी उसने? हाँ, आपको विश्वास ना हो रहा हो, तो गुखुल में किसी से भी पूछ लियो, दो गुना दाम दियो है परमानन जी ने, इसलिए तो सबके सब आनन के सागर में गोती लगा रहे हैं। हे नारायन, सुनी है, गाओं वालों को दो गुना लाब हो है आज, पर मैं तो माखन भी ची ना पाई, क्योंकि हाट जाने के लिए कोई साधन ही ना मिलो मुझे। ये नाया माखन, अभी अभी बनायो है मैंने। प्रती दिन जो माखन निकालती हूँ, सबसे पहले आपको चड़ाती हूँ। ये सूचकर कि कभी तो आपकी कृपा होगी। पर जाने आपका आशिरवाद कब मिलेगा मुझे। पर जाने, कब आपका आशिरवाद मिले था मुझे। यदि इस बार भी मेरा माखन विकार हो गयो ना, तो सच्ची कह रही हूँ, कल से भूब में आपको कुछ भी ना चड़ाँगी मैं। काना, उसको रख तू रहे हूँ। वानर मराज की भूब क्यासे मिटानी है? पतो है मुझे। कैसे? माखन से। और माखन कहो मिलेगो? सावित्री मोसे के घड़ से। तो क्या तुम फिर से माखन चुराने की सोच रही हो? डाउन मेरी बाद प्रश नहीं नहीं उठता, इसकी अनुमती नहीं दूगा मैं। कोकुल वासियों को ऐसा भचन देने की अनुमती ना दे सकतो मैं। बिना सोचे समझे कैसे वो किसी अपरिचित व्यापारी की सब्दों पर बिस्वास कर सकते हैं। महाराज, कोकुल वासियों को अब धन के जाल जंजाल में फसने से कोई नहीं रोक सकता, महाराज। मैं धन का ऐसा स्वाद चखा कर आया हूँ कि नंद चाहे जितना प्रयास करे। अब कोई भी गोकुल वासियों उसके हित वचन सुनेगा भी नहीं, महाराज। जे बहुत गंबीर बाद है। हमें सभा बुलानी होगी है, सुधा। जशुदा जी, आप भी कुछ कहो ना नंद राज से। जे अधिक ही सोच रहे, इतनी चिंदा करने की कुई आवसकता ना है। आवसकता तो है। वैसे तो जब कोई लोग के जाल में फच जाता है, तो उसका बहार निकलना संभाव है। इन तो फिर भी अपनी दृष्टी चोकन्नी रखना और कान। गोखुल में होने वाली हर हल चल पर। क्योकि मैं नहीं चाता। योज छलिया, विश्णु अवतार का कोई भी छल, मेरे मार्ग का रोडा बन पाए। अवस्य महराज। लूब लूप लूप यही है व्मनन अभान यहार और लूब भगा प्रभाव हर बीतते ख्षण के साथ बढ़ता चला जाना चाहिए महाराज जैसे किसी कबुतर को बिल्ली दबोच लेती है वैसे ही मेरा फैलाया हुआ लोग गोकुल वासियों को अपने पंजों में दबोच लेगा सब जटक लूँगा इससे पहले कि माखन पीला पड़ जाए उसे आज में तपा कर घी निकाल लेनों चाहिए ना तो पूरा का पूरा माखन बिगड़ जातो है मैं अभी बोला से कहकर सारे गवाल गवालीरों की सभा बुला तो है मुझे सब से बहुत महत्वपूर बिशे पर बात करने मती ब्रस्ट हो गई थी मेरी जो यहाँ चली आई अब कई ऐसा ना हो कि मेरा धनवान बनने का स्वपन धरा का धरार अजाए सुलचना चिंता मती करो अरे हम सब से पहले तो वे अन्न के बारे में सोचते हैं वे गोकुल वासियों को लोब के फेर में कच्छो अनुचित ना करने देंगे कहा ना मैंने तुम्हें कुछ भी अनुचित करने नहीं दूँगा दाऊं तुमारा या तो अनुचित वात करने देना दाऊं और मैं तो भलाई करना जाता हूं बलाई किसी की अनुमति या सहमति के बिना उसके या चोरी चुपके माखन का लेना बलाई नहीं चोरी कहलाती है तुम ही बताओ किसी भूके प्रानी के लिए होजन की विवस्ता कंड़ा क्या उतो है बलाई पड़े-पड़े माखन सड़ने के स्थान पर किसी का पेट भरे वो क्या होतु है बलाई किसी की मन की इच्छा पूरी करना जो तो है मलाई ठेरो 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 चोड़ी करके किसकी मनगी इच्चे पूरी करोगे तुम और किसकी दाऊ स्वेम सावेत्री मौसी की वोई तो चाटी है कि मैं उनके घर आऊ और धेड़ सारा माखन खाऊ तब रगला घर आपका शन भर तो ऐसा लगो जैसे काना ने मेरे मन की इच्चा सुन ली हो वैसे कितना अच्छा हो तो यदि सुन ही ले दो तुम्हार कहने का अर्थ है कि सावेत्री मौसी चाती थी कि तुम उनके घर भी जाओ जैसे जान की के घर गय थे ये बात तो उनकोंने बहिया के साबने भी खेई थी कि मैं उनके घर जाओ ये तो उनका सबाग्य होएगो किसी का साबाग्य बिगाड़ते इतने बुरे ना हैं हम ये बात तो सही कही है मुझे भी कुछ अनुचित ना लगता है इसमें तुम तो सक्तवादी हो मदू मंगल तुम्हे क्या लगता है अब बोल भी तो वानर महराज भू के है वानर महराज से अधिक भू का तो मुझे तू लग रहे हो है व्यदी काना सच्ची में जैसक वानर महराज की भू क मिटाने के लिए और सावित्री मौसी की इच्छा पूरी करने के लिए कर रहो है तो दादी के सीख के अनुसार मुझे इसमें कच्छु अनुजित ना लगतो पक्का हम सच में चोरी नहीं बलाई करने जा रहे हैं सही का दाऊ यदि भूके अर्साय बार्नेल वराज का पेट भरोगे तो इसका हस्नी पुन्य तो सावित्री मौसी को ही मिलेगो इसका अर्थ तो जे हुआ कि काना सावित्री मौसी को अगर माखन चुवाने नहीं जाएगो बल्कि उसे दुग ना कर देगो बात तो सही है तो फिर मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा पर इस बार हम तुम्हें अकेले नहीं जाने देंगे सका हाँ, हमें भी पुन्यारी जित करनों है और माखन भी लगतो है, देव वानर मारास भी हमारी टोड़ी में समनी ठोना साथे है तब तुम्हें सबको ये काला सिखानी पड़ेगी सही कहा सका, अच्छे काम का प्रचार प्रसार तो होना ही चाहिए ना तो ठीक है, सिखा दूँगो और हमारी टोली के लाएगी चोर्य विध्या प्रसार तोली और काना, तू बन जाएँ इसका अध्यक्ष और डाओ बनेंगे उप्या दक्ष मुझे स्विकार है चोर्य विध्या प्रसार तोली की जैएग चोर्य विध्या प्रसार तोली की जैएग और सुलो, क्या करना है और कैसे? आया का नहीं आरे, आया रे माखन का चोर्य रोके रुके ना, ये सरपट लगाता है दोड अम सब बात छोप जाओ, मैं भीतर जीकता हूँ ना ध्वनी कोई हो, ना पता कुछ लगे आये चुके से ग्वालों की टोली चाहे कितना बचाओ, छिपाओ कही सारा मखन ये कर जाए खाली मुक से तो लगता है सरल ये बड़ा, ये बड़ा भीतर से चंचल ये छल से भरा, से भरा है ये नखट बड़ा चिक्चोर इती उपर टांग रियो मासी काना सच्च मैं आगयो, तो मैं तो धन्य हो जाओंगी काना सब्सक्राओंगी मंतु करता है सारा दो दही माखन उसे बुलाकर अपने हाथों से खिला दी मुझे बुलाना भी चाहती हो और अंचाने में मेरे लिए कट्नाई भी बढ़ा रही हो पर मेरे यहां क्यों आएगा काना इससे अच्छा तो यही होगा कि कल माखन बेचने के लिए तहीं से सकट का प्रबंद कर लू छुप जाओ छुप जाओ वैसे भी वो ठैरा राजकुमार एक साधारन गोपी के यहां का माखन काहे खायेगो तू भी बावली हो गई है सावित्री काना आना भी चाहे तो इत्ती दूर आएगों कैसे ओ मैं एकट धुट एकुमार काना वहां काना अगरों कैसे सावित्री तब खड़े वो जाओ सच्ची मैं अभी कितनी पाबली हो गई हूँ ना जब नन्दोमन के और जाई रही हूँ तो काना के लिए थोड़ा सा माखर ले जाती हूँ आना यहाँ यह मेरा स्वपन है यहां फिर जी सारे बालत यहां क्या कर रहें काना के साथ क्या चान के सत्य कह रही थी काना यहां पर माखन चुराने आया है मुझे स्वयम जाके इसे माखन खिलाना चाहिए सेजरे चलो कार्वेतरी मौसी के वापिस फ्लाटने से पहले में कारियो सम्माव करके वापिस इभी जानू है कोई पखड़ी मत ज्याना यह मुझे देखके भागो तो ना ना यह जो कर रहे है जैसे कर रहे है मुझे करने देना चाहिए हेन अरे मैयो देखो कैसे स्वागत करो है वेर्थी बेबेच होयो तुम सब प्रिष्णा प्रिष्णा हरे प्रिष्णा प्रिष्णा मुरली बनो हरे प्रिष्णा गोपाला गोविंदा एता मोदरा प्रिष्णा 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 पालकृष्ण ने चुआ तो एक साधारन बैल को है माँ पर उनके स्वर्श का अनुभव मुझे हुआ है बल्धर ये जो फानल मराच है ना ये मेरे सक्खा है बहुत भूके है ये इसलिए हम इनके लिए तरिक माखन देने आये हैं हमारा साथ दो गे ना मैं भी बहुत भूका हूँ प्रभू सावित्री मय्या चारा देना ही भूल गई आप मुझे खोल दीजे ना आप भी अपना कार्य निर्भिग्न कर लीजेगा और मैं भी घास चरके अपनी भूक में ढालूंगा जी जी क्या कर रहो है जी गाना बाला हो गया हो क्या मतिकोल काना जे सिदा हमारी हो राएगो और अपमी सिंगों से उड़ा के चला जाएगो कर दो कर दो दोक अपना जाएगो कर दो कर दो दो क्या है क्या कर दो कर दो कि दो सबववे कर दो दो अब खड़े खड़े देखते ही राओगे भीतर चल्लों है कि ना तुने तो बल्दर को भी अपनी टॉली में मिला लियो का ना भाईया क्याती है मैं बार विसेस हूँ तो अब विसेस का पिखानी तो पड़ेगी चोर्य विद्य प्रसारन टॉली का अधिक से हूँ मैं चोर्य विद्य प्रसारन टॉली चोर्य विद्य प्रसारन अर्थाद चोरी की विद्या का विस्तार करना प्रभू ये बार कृष्ण कैसी सीख दे रहे अपने सखाओ को बार तो बंद है पीतर प्रब्रेश करने का कोई उप्पाय तो कोचुनों पड़ेगो सच्छी में मती ब्रश्ट हो गई है मेरी अब अंदर कैसे जाएगो काना कहीं वापस ना चला जाए मिलगो उपाय काना चलो बीतर प्रवेश करते हैं वोगो सीधे प्रवेश ना करते पहले चास परतात करते हैं कि बीतर कोई है कि ना पर सावेतरी मोसी को तो हमने बाहर जाते दिखा था और कान हो सकता है बीतर ऐसे बार बल्दज था वैसे बीतर कोई और हो सकता है है नारायन फिर तुई जा मैंना जाँगो बीतर माखन चुराना भी सरल ना है सिर्टक रहना पड़ता है माता यशुदा यदि इस सब देख ले तो उनके मन को कितना तुप मोचेगा ऐसे जिठ ठीक ना है लला जब भूक लगती है तभी मैया किस में सी आती है तुझे आज खेल के इतने सीग्र कैसे आगो तुझे लला मैया तेरे लिए क्या बना रही है सूजी का हलुआ अभी भी समय है लला कछो और खानाओं को बता दे आना तो बाहर केगा खेलने यह सोधा किससे बाते करने अब ऐसे मूर्ती बनके क्या खड़ा है कछो बोलेगा भी नन्राजी नन्राजी लगवक सभी को सवा की सूचना दे दियो है और जो तनिक दूर रहते हैं उनके बंसी गए हो है सूचना देने के लिए और उप नन्राजी आपकी चौपाल में प्रिधिक्सा कर रहे हैं चौँ देख ललना अपि छण बर पहले तो पीछे ही खड़ा था कहां चला गयो देख ललना जे लुकाच्छी पिखेलने का समय ना है चल मिलके नारायन को साथ चलाते हैं कान हां कहां चला गयो हुआ टारायन टारायन कर दो यूआ अटौआ कर दोस्था परोस्तान कर दोस्तान कर दोस्तान कर दोन को साथ वश्यूं से तू ऐसे बात करो है, जैसे इनकी पाशा समस्त हो लगतो है, यही रखता है सारा का सारा माखन काना, मुझे प्रियास करने दे, मैं असानी से कर्डूंगो सावित्री के घर के कुंडी इत्ती आसानी से नहीं खुलेगी लल्ला कहो तो मैं ही तोड़ दू द्वार नाना चिंदा माती करकाना, पीछे मुण के देख, सारा का सारा माखन उपर ही तो लटक रहो है कोई लाप ना हो तो दाओ, माखन तो वो रो पर जे तो इत्ती उपर है, कीसे उतारने के लिए हादी बुणाना पड़ेगो तो क्या आप में माखन ना मिलेगो मुझे क्या पता था, काना की तो सची में आने वालो है ना तो मैं इत्ती उपर लटकाती ही ना, उपर से चोकी भी रसोई घर में बंध है ये तो स्वया चाहती है कि क्रिश्न इनका माखन चुरा ले अव विश्वसनिया है ये यही तो लीला है देवी लीला धर, स्री पाल क्रिश्न की लीला कोई उपाय ना है काना, इतनी परवत जीतनी उचैट पर तो चर ना सकते हम जड़ सकते हैं सक्खा यदि हमें परवत बन जाए तो कोजी भी कर सकते है इतनी चतुराई कहां से लायो है जे पन सबसे उपर कान चेड़ेगा नाना में ना करोंगो, ये संबो भी ना है मुझसे ना हो पाएगा, मैं जड़ूंगो सबसे उपर आया कनहिया रे, आया रे माखन काचो ना ध्वनी कोई हो, ना पता कुछ लगे आये चुके से ग्वालों की टोली चाहे कितना बचाओ, छिपाओ कही सारा मखन ये कर जाए खाली मुख से तो लगता है सरल ये बड़ा भीतर से चंचल ये चल से भरा है ये नखट बड़ा चिपचोर भोला भाला काना है माखन का चोर भोला भाला काना है माखन का चोर काना की योजना तपर भूई माखन में गयो से यारो संग हाँ तो लोग फिर अब खाएगो जी मेरा माखन बार्नर बाराज सबसे पहले तो आप फिलो हैं इसकी जीप अधिक लोप लपाए वोई सबसे पहले माखन खाए स्वयम हार्तों से अपने ये बाटे पूरी तोली को माखन खिलाए बड़ा नट खट है नंद किशो लो दाओ ये आपका सारा माखन जे इन सब में बाट रहो है सुवयम ना खाएगो इत्ती देर बाद ही सही अब खा रहो है जी मेरे हाथ का माखन प्रभू ये जो भी करते हैं उसके पीछे कोई ना कोई उद्देश्य अवश्य होता है मैं ये जानने के लिए आतुर हूँ कि इस माखन चोरी की लीला के माथ्यम से कौन सा संदेश देना चाते हैंगे बस यही कि यदि कोई भक्त सच्चे रिदे से भगवान का स्मरन करे तो भगवान अवश्य आएंगे और अपने भक्तों के कर्मों को सुधारने की प्लिक्रिया बारंब कर देंगे फिर चाहे वो भक्त जानकी हो या सावित्री प्रिश्न माखन नहीं खारे देवी यह तो अपने भक्तों के दुश्कर्मों को मिटा रहे हैं ताकि उन्हें जीवन और मिर्त्यू के चक्र से मुक्ति दिला सके पर प्रभू ऐसे तो सारा संसार इने माखन चोर बुलाएगा यह माखन आत्मा की तरह है और आत्मा तो सदैव से ही परमात्मा की होती है इसलिए क्रिश्ना जो चुरा रहे हैं वो माखन नहीं यह तो इन गोपियों की चित है दिवी अब से जो भी व्यक्ति इन्हें माखन चोर बुलाएगा वो इन्हें प्रेम से चित चोर कहकर भी पुकारेगा वो इन्हें प्रेम से चित चोर कहकर भी पुकारेगा सही कहा आपने प्रभू चिच्चुर तो है ये इन्होंने केवल गोपियों का निंग अपनी मैया का भी चिच्चुर आया है कान्हा देख लल्ला अब सामने आजा मुझे पतो है तु खंबे के पीछे चुपोए बहार रिकर मैया रूक लला ठीक है मतिया मैं अकेले अकेले पूजा करने जा रही हूँ बस ऐसे ही पहले अपनी मैया को सताया कर और फिर अपनी जे निर्दोस सी मुस्कान से मेरा मन मोह लिया कर और चाहिए हाँ ये तो फिर से माखन बाट रहो है इसका इतना सास यदि यही सब करनो थो तो मुझसे आग्या क्यों नहीं ली मैं अपने हाथों से बहुत प्रेम से खिलाती पर जे तो चोरी कर रहो है इसकी आग्या ना दे सकती मैं मेरा माखन फिर्द में सब में बाटने चलू है दो वानर मराज और तनिक ले लो सखा तो सखा ये तो वानरों में बाटने लगू है और चाहिए नाना ननना है बाईया ने क्या कहे थी लोब बहुत भायानक राक्षचर्ष है और काना अभी तो गले तक की गए और माखन पूरी मटके चट कर गए और माखन अभी तक गले तक की पहुचा है हाँ पूर्टा भी मेरी विना मिठी है वोसंता इसे तो मिले लो पूर्टा इसे तक की थीए पूर्टा काईठी ना लोग बहुत भयानक राक्षिश हैं जी अच्छी बात ना है काना अभी चलके यशोदा जीची को बताती हूं पर आप ही नहीं तो काई थी कि आप किसी को कच्छू ना बताती बल्कि प्रशंता से खिल खिल जाती जानकी के स्थान पर यदि काना ने मेरे हाथ का माखन खाय हो तो तो मैं किसी को कुछ ना बताती बल्कि प्रशंता से खिल खिल जाती मैं तो मन में सोच रही थी उसे बोल दिया था क्या सक्ची बात तो ये है मौसी यह मारे मराज पूचे थे इसलिए कल मैं इसलिए ना बेच पाई क्योंकि हाट जाने के लिए सकटी ना मिलो और आज बेचने के लिए तो माखन ही ना बचो चंता मत करो मौसी दो धुनों से भी अधिक बेगो फूचे के भूच मिटाने का फून्य प्राप किया है आपने बस आप मैया को कच्छू मति बतायो वैसे भी फूचे की फाईता करके मैं अच्छा कारी ही तो कर रहा था है ना काना वह आशी अब सब गए मैं भी जाओ किस की भलाई कर दे कब किस बहाने काना की लीला तो काना ही जाने बड़े सौभाग उसने है पाए काना जिस घर से माखन चुराए बुला भाला काना है माखन का चुर आज तो कैसे प्रण बचे नाराये नहीं जानते है मैं तो पाव को सिर्पड लेके ऐसे सरपड भागो ऐसे सरपड भागो कि पूरे गोकुल में अरो बड़ बोले इस समय तो बड़ी बड़ी मत भाको और अथिल अब तो वाना माराज ने उठाया है पूरी के पूरी मत की अकले लेके निकल लिये ये हमारी प्रतिक्षा कर रहा था ताके हम माखन बाच सके हमारे साथ ना दाओ उनके साथ मैं समझ को काना देखना सभी जनवर की भूग मिट जाए इसले गया था तो सावीद्री मौसी के या माखन चुराने इसते पहले की वो हमारे अपाउट जाए हमें घर पोचन होगो दाओ चाई कच्छू हो जाए पर देरी ना होनी चाहिए इससे पहले के बहुत समय बीत जाए हमें जे समझनों होगो के लोब आदमी की बुद्धी को ब्रस्ट कर देतो है हमारे सोचने समझने की चंता को नस्ट कर देतो है बहुत समय पहले की बात एक साधू था कुछ सुंसान घने जंगल में रह कर साधना करता था प्रहमग्यान को प्राप्त करने ही वाला था के अचानक से एक दिन उसे एक सुनहरी बिल्ली दिखाई थी उसने उसे देखो तो सोचो के ये तो बहुत सुंदर है इसे तो मेरे पास रहनों चाहिए और उसने उस बिल्ली को अपने पास रख लियो फिर उसने सोचो के इसे तो दूद की आव सकता होगी और उसके लिए गाय की तो उसने एक गाय भी रख ली अब गाय को चारे की आव सकता होगी और चारे के लिए भूमी की नाराइन की क्रपा से भूमी का प्रबंद भी हो गयो अब भूमी को जोतनों है चारा उगानों है चारा काटनों है और उसे गाई को खिलानों है गाई को खिलाके उसे दूद निकालनों है और दूद निकालके बिल्ली को पिलानों कार्य बढ़गो अब उसे लगो कि सहायता के लिए दो जोड़ी हाथ और होने चाहिए तो उसने विवाह भी कर लियो कुछ समय बीतों और संतान हो गई और उसे एक बड़े घर की आफसत्ता अनुभा हुए इसी प्रकार धीरे धीरे लोव ने उसे अपनी छाया में ले लियो और वो नारायन की साधना कर भ्रम ज्यान को पाने के अपने परम लक्षे को भूल गो फिर अनेक बर्स पीतने के पश्चात उसकी अपने गुरू से भेट हुई पहले तो उन्होंने उसे पहचाने नहीं और पहचानों तो उनने कही के एक बार बस एक बार अपने कर्तवे से भटका था तू और देख कैसे देखते ही देखते लोग के जंजाल में कहरे ही गहरे दस्ता चला गए सोचो कहीं उस व्यापारी को धन के लोग में अपना वचन देकर आप सब भी जे ही भूल तो ना करने जा रहे परिवार, घरद्वार, भोजन, सुकसांती जीने के लिए आवसक जे सब कुछ तो है आपके पास इसलिए मुझे चिंता हो रही है कि जिस प्रकार उस साधू ने ब्रह्मज्यान प्राप्ती का अवसर गवा दियो था आप सब भी इस लोग में आकर अपना सुक चैन ना गवा जोगा लगतो है बात सब को समझा रही है बाबी आसानी से ना मिलने देंगी काना से पर उसे देखे बिना रहा भी तो ना जा रहे हो मुझसे कहां है वो मुझे बहुत ग्रोध है उन्हें इत्तिसी ग्रफ सांत ना होगा उन्हें मनाना तो पड़ेगा ताकि मैं नंद भवन में फिर से बिना किसी रोक टुक क्या ज वाह जिसने मेरे लल्ला पर चोरी का आरोप लगायो वो ही आज मेरे घर में चोरी चोरी प्रवेस कर रही है ना न भावी ऐसी कोई बात ना है मैं तो बस चे देखने आई थी की जशोदा भावी का क्रोध सांत हो की ना सुनने जानकी मेरा क्रोध उसी दिन सांत होगो जिस दिन तु सारी गोपियों के सामने मेरे कानहा पर लगाया आरोप बापिस लेगी चोरी करेगो तो आरोओं की लगेगो न जिची फिर से आरोओं सावित्री तू भी कल तक तु तू कल तक मुझे जे थोड़ी पता था जिची कि आपका काना सची में माखन चोरी में पारंगद है आसा करतो हूँ कि आप सभी को नंदराज का विचार और संदेश सही से समझ आगो होगो सिक्कों की खनक बता रहे हैं कि पोटली कितने भारी है एक ही दिन में कितना दन पादीजे हमें भी इससे अधिक धन अरजित करनोगो तब ही तो हम अपनी उजवल कभविश्य उजवल कर पाएंगे पहली बार कचुब बुद्धी के बात किये तुने नंदराज हमारे मन में आपका बहुत संबान है पर हम जो करना चाह रहे हैं वो लोब ना है वो तो विकास है हाँ नंदराज हम अपना और अपने संतानों का भला बुरा सोचे बिना कब तक अपना जीवन इस प्रकार जीते रहेंगे फिर पिछले चार वर्सों से हमने आपको कर भी तो ना दियो है मुझे तो लगता है कि नंदराज की बातों पर सांती से सोच विचार के बाद ही कुछ नेड़े लेना चाहिए ऐसा मोका बार बार ना तो हमें सोच विचार के नेड़े लेनों है शबने चोरी में पारंगत हाँ जी जी उसने टोली बनाई है और उसका नाम भी रखा है चोर्रे विध्या प्रसारन टोली और आपका काना उसका अध्यक्ष है अच्छा तो काना पूरी टोली लेकर आया था चोरी करने तेरे घर और नहीं तो क्या पर एक बात बताऊं जी जी मेरे बल्दर को देखकर किसी का सहास ना हुआ भीतर जाने का पर आपका आकाना इतना सहासी है कि बिना बहबेत हुए इतने भयंकर बैल के निकट चले गयो सची और तेरे रच्छक बैल ने कुछ ना किया उसे है न अजरच की बात ग्रोध के स्तान पर वो तो उसके सामने ऐसे जुगव जैसे कि प्रणाम कर रहो है है और जीजी आपका काना सहासी ही ना बहुत चतुर भी है मैंने मट्किया बहुत उपर लटकाई थी पर बताओ कि बिना चौकी के मट्की को नीचो तारने का उपाई किसने डूटा कि ओपर चड़ गयो और मट्कियां उटार ने लगो और एक ही ना तीनों के तीनों मट्कियां उतार ली तीनों? हाँ जी जी और वो इतना दयालो है कि पहले एक मट्की का माखन सबमे बाट दियो और फिर बच्ची हुई दो मट्कियों में से एक मट्की अपने सखाओं को दे दी और फिर दूसरी मट्की एक भोकेवानर को दे दी और फिर जब मैं उसके सामने जाके प्रश्ण करने लगी तो उसने मुझे अपने तरकों के जाल में उलजाया और बड़ी आसानी से सिद्ध कर दिया कि वो तो परुपकार कर रहा था मैं तो देखती ही रह गई और सब्द तो ऐसे जड़ते हैं मुझे जैसे की फूल रोख जा सावित्री, पहले तु जै निर्णे लेले कि तु मेरे लल्ला का गुणगान करने आई है कि उसकी निंदा करने, मिंदा करने ही आई हूँ जीची, चान की सत्ते कह रही थी आपका काना माखन चोर ही है और पलराम के साथ भागा था अब राम क्यों? वो तो साख्छात गरूर देव के पीट पे बैट के उड़के आयो है तभी तो तुझसे बहुत पहले आके यहां बैट गओ, ना? आ, आ, देख ले, आज़ा देखो, कैसे बैट के सब पहरा दे रहे हैं, कि कोई पंची अनाज न चुगले और तुम दोनों व्यर्थ में इन सब पर दोस लगा रही हो कानहा के निकट जाने का प्रयाज भी मती करना पहले मेरे लल्ला पर आरोप लगाती हो, फिर उससे मिलना भी चाहती हो पर जिची चोरी, अरे उसे तो चोरी का अर्थ भी न पता होगो तुम दोनों को नारायन का भै भी न आये क्या? हाँ? मेरे लल्ला पर आरोप लगाने से पहले तुम दोनों को लज्जा न आये? यह नारायन, अब आप ही बताओ मैं क्या करूँ लगतो है किसी की घोर दृष्टी लगी है, कि बार-बार मेरे लल्ला पर आरोप लगते हैं किसी की क्या, तुम दोनों की दृष्टी लगी है या तो तुम दोनों मन गणन कथाओं को सत्य बताना छोड़ दो या फर कृपा करके मेरे घारा अनम बंद कर दो अब दोनों मुह क्या ताक रही हो, हाँ, जाओं यहां से और तुम दोनों नंद जी के सभा में क्यों न गई हाँ जी कौन, पहले तो कभी न देखो इसे कहाँ गो मेरी आखो के सामने मैं गोकुल में इस तरह फूट पड़ते आज तक मैंने कोई भी निर्णे आप सब पर ना थोपो और नहीं आज थोपूँँँगो मुझे पतो है आप सब के पास कल सूर्यास तक को समय है किसी लिए मेरी बिनती है कि आप घर जाकर रात्री को इस बात पर पुनह विचार अबस्य कीजेगा सोचेगा कि कोई भी व्यापारी आप इस वस्मिय रूप से सस्ता क्रेविक्रे क्यों करेगा जब तक कि उसका कोई छुपा हुआ लाभ ना हो हमें सोचनों होगो कि कहीं हम उसके बिचाए जाल में भस्तो ना रहें वज गये भाईया जैसे तैसे ही सही पर समय से पहले पहुच ही गयो सार्वित्री मुवासी तनेक्सी वाद को इतना बड़ा चड़ाक के बोल रही थी जितना जुवल्वी न बुलतो वैसे आनन तो बहुत आयो सची हाँ पेटता लगो तो माखम भी तो मिलो और परोपकार भी होगो बता काना और किसके गर जानो है अब आजी तो हमें सिक्सा मिली है एक्के सिग्र बूलगे तुम सब लोग के चकर में पढ़ोगे तो फसोगे लोग के चकर में पढ़ोगे तो फसोगे चोर चोर कह रही है मेरे निर्दोस से बालक को अब तो इन दोनोंने अतिय कर दिये से भी अभी फूटना था वैसे ही मैं इत्ती चिंतित हूँ कैसे समझाओ इन गाउवालों को कोई समझने को तयार ही ना है? लगतो है सब की बुद्धी ब्राष्ट हो गई है सारे के सारे गाउवाले मेरे लल्ला पर आरोप लगा रहे है जे क्या कह रही हो तुम मैं तो गाउवालों की बात करो जो जो नारायन के नाम पर वचन देकर उस अपरिचित व्यापारी को अपने अपने दूद दही घी माखन सब देने को तयार है लो कर लो बात मैं गोपियों की बात कर रही हूं, जो लल्ला पर माखनचोरी का आरोप लगा रही हैं और आज तो सावित्री ने भी लल्ला को माखनचोर केके पुकारो है साधान्य सोधा, कहीं बढ़ा ओकर माखनचोर ना बन जाई है अच्छा आप, जे सब आप छोड़ो स्थ्रियों की बात है, मैं समाल लूँगे आप जे बताओ, सभा में क्या हुँँ गोकुल में फूट पड़ गई यसो था लोग की फूट अरे रुको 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 वेपारी जी रुकिये रुकिये नंदराज इने प्रयास तो बहुत किया थो है पारी जी पर कुछ वेक्तियों को छोड़ करके किसी के कान पर जूँट नहीं रेंगी इसका अर्थ फूट पड़ चुकी है लोब की वज़े से बहुत ही शुप समाचार लायो गुप्तचर अब शीख रही दिखेगा लोब का चमत का लोब से बचने को जो पाठ हम काना को पड़ा रहे थे न आज वो ही पाठ मैं इन गाओंवालों को समझाने में असमर्थ रहा आप चन्पा मती करोज देरे देरे सब ठीक हो जाएगो तब तक बहुत देर हो जाएगी यह सो था यह गोकुल वासी मेरे अपने उन्हें अपनी आखों के सामने मैं भूल करते ना देख सकतो वो सुलक्षना वो उस व्यापारी के प्रभाव में आव गया है और संकरी मौसी और सुमती भी सुलक्षना के मार्क पर ही चल रही है कान खोल के सुन ले भवू आज से घर में दूद पीनो बन दही खानो बन और माखन तो बिल्कुल न खानो पर मयाद पर किंतु परंतु कुछ न सुननो मुझे सुलक्षना की जैसे दनवान बननो है की ना तो फिर जैसा मैं कहती हूँ वैसा कर तभी तो अधिक से अधिक दो दही माकन बेजकर अधिक से अधिक धन अरजित कर पाएंगे हम सुलक्षना को उस व्यापारी के तर दनवान बननो है और संकरी मौसी को सुलक्षना की तर अब तो फिर स्त्रियों को मुझे अपने ढंक से समझाना पड़ेगो अब गोकोल आसियों को चाहे कोई भी कितना भी समझा ले पुशा ले यान बाटे उन्हें केवल एक ही भाशा समझ में आएगी लोब की भाशा लगता है आपके पास बहुत उत्तम योजना है पारी जी सब जटक लूँगा आपको क्या लगता है प्रभू मैया की समझाने से गोपिया समझेंगी काना और कितनी पतिक्षा करवाएगो अब बता भी जे माखन चुराने किसकी गर जाना है इत्ता आसाना है निर्ने करना समय लगतो है सोच विचार करनो पड़तो है परी निर्ने किया कैसे जाए पतो है मुझे लगतो है जे निर्ने करना पड़े को की बजना कैसे सावित्री मोसी ने हमारे चौरे विध्य पसारण के बारे में सब को बता दियो क्या काना शिकर आओ छोटी मा बूला रही है अब टाट भी पड़ेगी और कुटाई भी होगी चौरे विध्य पसारण कली और अब हुआ था और आज है समाप तो जाएगो सब कितने घंबिर क्यों है आज घंबिर तो होंगे इनदव क्योंके मैं आज अच्छा वाला पाट पड़ाने वाली है हे नारायन आने अपने काना को जो सिखाओ है बस वे उसे समरन रखे और इसका पालन करें ले और ले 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 आज तो एक के बाद एक पेड़े मिल रहे हैं वो भी पीना रोक टोक के मया दों के बाद तीर से बिठाई वड़ी कठ़़ाई से खाने देती हैं पर आज साड़ा लाड फेड़ों के बात्यम से दिता रहे हैं कच्छू तो रखते हैं रभू क्या आभी वही सोच रहे हैं जो मैं सोच रहे हूं कोई परीच्छा तो नहीं ले रहे हैं ये इतना परियाम थे हैं अरे ना जिट जी घर के सुध मामा और गुड के बने हैं कितना भी खाले कोई हानी ना होई लो और लो लबू परिक्षा ही है ये ये तो खाय जा रहो है कहीं मेरे दीव इसी एक भूल तो ना घाओ सारा खेल पर गड़ जाएगो सदैव स्मरन रख्यों लल्ला लोब बहुत भयानक होतो है बहुत भयंकर जे एक बार हमारे मन में प्रवेश करके हमें भीतर से ही जकड लेतो है इसके कारण हम अधिक से अधिक और अधिक से अधिक पाने की इच्छा करने लगते हैं क्या हूंगो काना रुक क्योंगो आपने तो सिखाया था मैया जित्ति आ सकता हो उत्ताइलीनों चेहें लोब कभी ना करनों चेहें बहुत बुरा रक्षेश है लोब बुड़ा और खाने में कोई बुराई ना है काना लेले ना मैया लोग मैं अधिक खांगो तो फिर पेट पकड़के बैठना पड़ेगो हाँ मेरा भी पेट बर गया काना सही क्या रहा छोटी मा लोग बहुत बयानक राक्षेस है जो पिलोग के चकर में पड़ेगो वह बहुत बुरा फसेगो अच्छा जाओ जाकि खेलो तुम दोने मैया ये पेड़े अपके सखाओं के लिए भी ले जाओ मैं हाँ लडा निजन अवस्या देखो जो बात इन नंधे से बालकों को भी समझ में आ रही है वो तुम सब के समझ क्यों ना आ रही क्या समझाना चाहती हो जशुदा जी तनी खुल के बोलो जब बसंता खाने के बाद भी हल्वा खाने का हट करतो है उसे मना क्यूं करती है इसी लिए ना ताकि स्वाद के लोब में उसका स्वास न बिगड़ जाए और उज्वल जब भरी दोपेरी में बाहर खेलने का हट करतो है तो तू उसे मना क्यूं करती है इसी लिए ना कि खेल के लोब में उसे लू न लग जाए और पुरान पढ़ना तो अच्छी बात है ना तो स्रीदामा जब रात में दीब के प्रकास में पुरान की कथाए पढ़ना चाहतो है तो क्यूं मना करती है उसे बता ताकि कथाओं के लोब में उसकी दिस्टी खराब न हो जाए जीची तो इसका अर्थ तो जेही है ना के लोब चाहे पेडों का हो चाहे पुरान की कथाओं का हो या फिर अधिक धन अरजित करने का हो लोब सदैव हानिकारक ही होतो है जे बात तुम ही सब ना समझोगी तो अपने बालकों को कैसे समझाओगी बोलो हम सबकी माईया या क्यों आईये डिरे डाट पड़ी क्या जोर यह दिये प्रिसारण टोली के बारे में सबकों पता चल हो क्या चिंता के चैने चबाना छोड़ो और ये पेड़े खाओ बीदा और भी गमिल समस्या पे चलिचा चल रही है कैसी समस्या व्यपारी जी नंद जीने कल सभा बुलाई थी और आज राणी अशोड़ा जीने सारी स्त्रियों को अपने घर पे बुलाया है तो आपको नहीं लगता कि हमें कुछ करना चाहिए करना तो चाहिए गुप्चर सबसे पहले हमें हाट जाकर वोकुल वासियों की प्रतिक्षा करनी चाहिए सुर्यास से पहले वो सारे मुर्ख वहां आने वाले है मेरे सामने नारायन के नाम का प्रण लेने उन्हें चाहे कोई भी कितना भी समझा ले बुछा ले उससे कोई अंतर नहीं पड़ेगा गुप्चर हमारा वास्तविक धन क्या है दूद, घी, दही, माखन जेही ना हाँ तो स्री नारायन की कृपा से तो हमारे पास इसकी कोई कमी ही ना है तो हम सब तो पहले से ही धनवान हुए ना तो फिर जे गौधन अपने परिवार और संतान में बाटने के बाद जो भी बचतो है वो तो हाट पे विखी जातो है ना तो फिर मथूरा की किसी अपरचित व्यापारी के साथ माथा पोड़ने की क्या आवसकता है जशोदा जी हम आपकी और नंदराज की चिन्ता समझते पर इसके कोई आवसकता ना है कच्छू उल्टा सीधा नहीं करेंगे हम विश्वास रखो जशोदा हम जो कुछ करेंगे समझदारी से करेंगे लोब उमें आके कोई निर्णय नहीं लेंगे हम लोग है ना? हाँ अच्छा अब चलती हूँ बुलावे की सूचना पाके सब कारिया इसे ही छोड़ कर आ गई थी अब किसको खेली हो? लोब के भयाना ग्राच्चस ने में तो तब ही पता चलेगो जब वो सब बाहर आएंगी तब तो सबको बहुत ध्यान सा देखना पड़ेगा देखना तो पड़ेगो दाओ तब ही तो पता चलेगो नाखन चुराने किसके याई जाना है ना ना लोग का राख्षिस थो इनके पास जिखना रियो है बेवे नादायन के बुफ बहुत बहुत देलेवाद पाना मेरी मुल्यों को गेर रिया क्या उस राक्सस ने चशोधा भाबी और नंद भया कितने चिंतित थे ना पक्का कचु ना कचु कारन तो अवस्से हो हाँ मुझे भी सच लग रहा है कि धन्वान बनने के चक्कर में मैं दनिक ज्यादा ही लोग में पड़ गई थी नहीं बस गये और मेरी मैया दादी उनका क्या गाना बहु सुलक्षना की जैसे देर सारा धन कमाने के चक्कर में लोब में दुना आरे ना यह नारायन बहुत ख्रिपाया आपकी लगता है लोग का राक्सस किसी को अपनी चपेड में नहीं ले पाया लेता भी कैसे दाओ मेरी मैया ने जो समझायो है क्या लगता है ये शोदा इन्हें समझ आया होगा आसा तो जेही है और अब भी ना समझी तो फिर तो नारायन भी ना समझा सकते सुनो तो फाइडी में हम सब मिलेंगे दूपहरी में तो क्या तू तब निश्चित करेगो कि अज किसकी यहां चाना और माकन आज कोई माकन चोरी नहीं होगी जबा करना राओ भया के ता समझाने के बाद भी जिसके समझ में कच्छो ना आये होगी उसके खर चोरी तो कड़ी पड़ी गी आज व्यापारी जी सारी इस्त्रियां एक साथ यहीं आ रही है पर यह आपके तरफ ध्यान क्यों नहीं दे रही है लगता है गोकुल की रानी ने इनको पाट पड़ाई दिया अब आपको ही कुछ करना होगा व्यापारी जी करूंगा अपनी चाल सबसे अंत में चलूंगा किन्तु अभी उनके लिए एक घोशना ही परयाप्त होगी तुमने सबको सूचित तो कर दिया है ना कि सबको अगरीम धनराशी मिलेगी वो भी दूद, दही, माखन, घी बेचने के बाद रही वो पहले ही मिला करेगी वो भी केवल एक दिन की नहीं पूरे सब्ता हकी मैं बिल्कुल सही कह रही थी, जशोदा जी और नंदराज वियरती चिंता कर रहे थे यदि इन व्यापारी जी के मान में कोई मेल होता, तुझे अकरीम दिन रासी थोड़ी न देते बात तो तुम सही कह रही हो सूलक्षिना कित्ती सा धालत करतो है तुँ काजल लगाने दे मुझे बाया, पहले मुखुट लगाओ ना और मेरे मुल्ली हाँ हाँ, रोग जा तेले, बस होगो प्रसंद माया, मैं ना चाहता, मैं ऐसे फिर से फूर जाओ नई तो कड़ी ढूप में, इसे लेने पाफिस नाटनों पड़तो है चल, अब बैट जा अब मुझे काजल लगाने दे लल्ला माया, इतना सारा काजल बत लगाओ छोटा सा बालक लगतू बै नकरे तो देखो इतना सजदच के तो तेरे बाबा भी ना जाते बाहर प्रिष्टी लग जाएगी लल्ला उनको तो आ सकता ही ना है माया वो तो गोकुल के राजा है वैसे भी मुझे भी कम मत समझो मैं भी राजा हूँ अपने टोली का कौन से टोली? अपनी यह क्या कर रहे है प्रभू? बता कौन से टोली? बालोगो के टोली मया मारी खिरवाली टोली का क्या हूँ ओ जी? देखो जी आप इत्ती चिंता मती करो आप गोकुल के राजा हो और जे बालको के टोली का राजा है तो मैं भी जसोदा हूँ मैं कोई कम थोड़े ना हूँ मैं भी गोकुल के स्त्रियों की रानी हूँ मैंने सब को समझाओ है सब समझ गई है उपनन भहिया से बात करके आ रहो हूँ अभी अभी पता चलो है कि उस व्यापारी ने अगरीम रासी का लोग दिया है सबको कुझे नालग तो तुम्हारे समझाने का कोई लाभ हो अभी तो ये सब समझ के गई बोल के भी गई क्या वोस व्यापारी के फेर में ना फसेंगी ती सिखर पलट गई इन सब में अपने बुद्धी ना है क्या जब कोई विकार मन में बच जातो है ना है सुझ बूझ सब समाथ हो जाती तो पुझे ही कच्छू कर लो पड़ेगो मया में जाओ हाँ पुझा बहुत बड़ी समस्या हो गई सखाओ कैसी समस्या लोग का भयादत प्राक्सस कई ना गई हो वो अभी भी यही है मुझे पता था और इसका सबसे अधिक प्रवाफ तो मेरी मया और दादी परिवो है तुम सच क्या रहे उजवल हाँ अरे कच्छू न बलदाओ जे बड़ बोला तो ऐसे ही बात करते रहेगा बड़ा चड़ाके बड़ा चड़ाके नहीं बोल रहूं मैं आज से घर पे दूद दही माखन घी सिर्फ एक बारी मिलेगो पर क्यूं ताकि अधिक से अधिक दूद दही माखन घी बचाकर उस व्यपारी को दो खुनन मूलिये पर पेचा जाए इत्ते से तो काम ना चलेगो उस सुलक्षना से और मैं तो कहूँ उस सुलक्षना से ही क्यूं पूरे गोकुल में सबसे अधिक धन्वान बननों है तो और माखन जम्मा करनों पड़ेगो हाँ हा मैया लाओ मैंसे उपर रख देती चोरी चुपके से खातो ना जाएगी ना तेरी घबराट बता रही है कि घर से निकलने से पहले तुने थोड़ो माखन तो खायो है सच्ची बोल नाना मैया मैं क्यों माखन खाऊंगी मैं भी तेरी मैया हूं लाली माप के रखो तो मैंने हाई रे तुने तो सच्ची में माखन कायो है तनीक भी लच्चन आई तुझे असक्ते बोलने से पाप लगतो है मैया और जित्ती बार आप माखन ना अपरी है उत्ती बार दंडी पर लगा माखन अप स्वयम चाट रही है और दोस मुझ पर दे रही है वो तो बस में इसलिए चाट रही थी कई व्यर्थ ना जाए और तेरी जीव है की तिखे मिर्ची एक तो मैया से बहस करती है और चोरी चुपके स्वयम खाके मैया पर दोस भी दरती है हे नारायन कैसी बहुत ही है मुझे जा दूर हो जा मेरे कक से और माखन के तो आस पास भी दिखने के आउशकता ना है इस चटोरी को तो कोई भरोसो ना है माखन को तो सुरप्छिस्तान पर रखनों पड़ेगो यदि बहु ने अब मट की उतारने को प्रियास कियो तो अचानक पानी गिर जाएगो और घबरा के वो चिल लाएगी और मुझे पत्तो पड़ जाएगो माईया जे माखन तो मैं किसी को चुनने भी ना दूँगी तब ही तो बनूँगी धन्वान बहुत धन्वान मैं भी बनूँगी धन्वान पहले तो जब चाहे तब भरबूर माखन का सकता था पर अब दोनों तो ऐसे समाल के रखती हैं कि जैसे माखन की मटकी ना स्वपन का कालाश हो मेरे याबी ऐसा ही हो रहा है मैं रायन का बहुत-बहुत धन्यवाद नंजी और जशुदा जी की बातों में आने से पहले सत्य का पता चल गए हूँ जे इतना सारा माखन द्रिस्टी मत लगा पेट पे पट्टी भांद के रात-रात बर भूका रहके बड़ी कठी नाई इससे माखन इकटा कियो है जे तो क्या आपने निर्णय ले लियो है क्या आप उस व्यापारी को वचन दे दोगी अरे जब द्वार पे साक्षत लक्ष्मी जी हो तो द्वार बनना करते बावी तू अभी छोटी है मैं तो कहती हूँ तू भी अपने भविस्था के बारे में अभी से सोचना आरम कर दे कटोती तो मेरे घर पे भी आरम होगी ये काना मुबु मैया ने कहूँ है कि जिसू चाहिए ये जिस्दही चाहिए ये मुमाखन दे जो भी चाहिए एक ही बार मिलेगो तब हमारी डोली कोई कुछ करना पढ़ेगो तुम सब को तुमारा अधिकार मिले ये हमारा करते भी है अब हम कच्छू ना कर सकते ये सुधा यदि अब मैंने उन्हें रोको तो उन्हें लगेगो कि मैं उन्हें की उन्हेंतिक अधिकार चीन रूँ तुम तई माखन पे सबसे परा अधिकार बच्छू का होता है फिर खटके बालो कुका और ये अधिकार हमें दिलानों चीन है फेडा दाओ मैं सब समचता हूं काना तुम मुझसे इसले पूछ रहे हो ताकि तुम माखन चोरी की योजना बना सको पन मैं तुम्हारा तर्न तर्न नहीं करूंगा पर काओ? ना ना पिछली बाल तुम नहीं काता ना तो हम ये चोरी के वर पन महराज की सहता के लिए कर रहे हैं लो पन महराज भी आ गए हमेरे साथ देने आज कोई किसे का साथ नहीं देगा ठीक है, मैं तुम सब के साथ हूँ देखो जी, इन भोले भाले बालकों को जे भी ना पता कि इनके मईया बाबा कित्ती बड़ी भूल करने वाले हैं तो बताता ना, जिसे अर्चे आराम करना चीह हमें वसंता, नाना मेरे घर तो ना ओ जुवाल, मेरे घर तो असंबा वेका ना मेरी मया और दादी किसी योद्धा से कमना है आग गड़ा के दिन रात सुरक्षा करती है मट्की की नल्ना मुडली इथा ही छोड़ गाँ है, मैं देखे आती हूँ जी इत्ती कंभीर चर्चा चल रही है और यसोदा को खाना की मुडली की पड़ी पर किसी ना किसी के घर से तो आरंब करना पड़ेगो किसके घर और क्या आरंब करना पड़ेगो हाँ बॉल मधुमंगल सित्यबादी से बत कूछो भाईया ये तो सारा रेस्ट्रे खोल कर अब देगो मैया ये देखू कर्ठा वनन बुरा जाने काच से ले आई से अच्छा तो तुम सब घर घर जाके जे पता लगाना चाहरो थे के जे किसका है स्वन का तुना नगरो है पडर हाँ किसी की वस्तु है तो उसे लोटाना तो पड़ेगा ही मैं बताती हूं तुम सब को किसके किसके घर जानो है यहां से निकलते ही पहला घर आएगा सर्जू का फिर आएगा बिर्जू का घर फिर दीख्छा, फिर राम प्यारी और फिर अब इत्ते सारे नाम तुम लोग कैसे स्मरन रखोगे रुको, मैं सूची बना के देती हूँ रुको चीज, हुची, हाँ, सूपी व्यवधान मती डालो किसी का नाम भूल गई तो जाने हैं जाने ताई जी भी जोर्य विजय पसान टोल की चदश्या बन गई है आज तुम सब मुस्कुरा क्यो रहो क्या किछडी पक रही है लो, रभावती का तो नाम ही भूल गई इसलिए कह रहे थी व्यवधान मती डालो ले अब तुम सब इसकी सहायता से एक एक करके सबके घर जा सकते हो आपात अच्छी हो महिया चलो चले अरे, अब आप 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 कुल दिये ऐसे हाथ पर हाथ धरे ना बैठ सकतो यह सो था उपनन्द भहिया से तर्चा करने जारू वो सकता है को उपाय सूच्जा करना बताना सबसे पहले किसका गल लिको है मेरो घर बया का आदे से उजवल पूच्ची का पालन तो करना ही पड़ेगो सीगरी सुलच्चना की तरब भहुत सारे अभूसन पहन कर घूमूंगी मैं भी अब क्या हुआ काना? अब क्या हुआ काना? जिनकी आसकता हमसे अधिक है उने अपना अधिकार भी हमसे पहले मिलनो चाहिए प्रिष्ण क्रिष्ण Hare Krishna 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 मुरली मनो are Krishna कोपणाण दोविंदा ये दा मुदरा Krishna Krishna Are Krishna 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 मुरली मनो are Krishna अब क्या करे, मोमी कही थी ना, तो दो पहरी है, छोरी करना अजम्भाव है किसी को छूने भी न दूंगी मैं माकर अरे, धाते नीम में बड़ पड़ा रही है, पर समस्या जे है कि सारा का सारा दूंद पही माकर उनके कक्ष में है तो फिर सबसे पहले हबे अक्ष में प्रवेश का बार खोज़रो चाहिए मैं कोई उपाए अपनाओंगो, जो मैं मैया के साथ आपनातो हूँ काना इससे पहले कि कोई उचे है, छोप तुम्हरा उपाए है, पुकरो इससे क्या हुकूँ क्या है, क्या अचा है आओ! अरे, चलू! चलू! बड़े सौभागे उसने हैं पाए काना जिस घर से माखन चुराए पूरी तोली को माखन खिलाए बड़ा नख़ट है नंद किशोर बूला माला काना है माखन का चुर अरे, बूला बाला काना है माखन का चुर काना तुझे पीना भीना आतो देख, ऐसे पीते हैं तू तही माखन, समसमाप्त पर पेट तो तभी परेगो, जब माखन मिलेगो पर मामो माखन है का पर मामो माखन है का दू दाई खाके जो बलायो है ना उसका प्रियो करते है और तोर्वत मनाते है ना ध्वनी कोई हो ना पता कुछ लगे आये चुके से ग्वालों की टोली चाहे कितना बचाओ छिपाओ कही सारा मखन ये कर जाए खाली मुख से तो लगता है सरल ये बड़ा ये बड़ा भीतर से चंचल ये छल से भरा से भरा है ये नखट बड़ा चिकचोर कोई हाथ भी मती लगाई हो मेरे माखन को बहुत सारा धन अर्जित करूँगी मैं बहुत सारा होगी उकर्याद मती के ढखकडवे जल परवाए तनिक पे मती लाए तो सारा चल तेरे दादी के ऊपर जल जाएगो वजवत हमारी कोला हल से उठे ना उठे पर जल की बूंदे पड़ते ही दादी जट से खड़ी उठ जाएगी दूट धाई से इतका भी पलना मिला था कि अधिक देर तक परवत बहने रह पाए जो कर्णोवे सीग्र करो मसंता पूजा करते कबल का फूल लिया उजवल इसकी दादी प्रते दिल चड़ाती है लक्षिमी डाराइद को नानो मेना डान आएगो तो पकड़े जाएगे फिर क्या दुस्सा होगी हमारी काना तुझे कैसे बतो कि मेरी दादी प्रती दिन कमल को फूल चड़ाती है फिर से फर्गो ये तो ना बोल सकतो मैं नाराइनू मुझे ही चड़ाती है ला वो मेनी तो करेंगे आती कुल करू अर प्रत संबाल है दादी उड़ु गई तो बोल्मड़ी समस्या हो जाएगे प्रत संबाल है हे ना रायन मुझे से ना अपने पती की चिंता देखी ना जारे खचो खाके भी न गये अब आप ही समालो अपने गोकुल वास्यों को हा नहीं तो हिलो इन सब के चक्कर में तो उसकी मूर्ली देना ही भूल गई अब जे इत्ती कडी दूप में बापेस लोटे इस अच्छा मैं ही देखे आती हूं सुची के अनुसार अब तक संकरी मौसी क्या पहुचे होंगे सारे के सारे आज तो प्रभू रंगे हाई तो पकड़े जाएंगे दूप मठी तो उठी ना रही है अधिक दे तक जे परवत ना सत पाएगो यहाई से माका निकाल के दे तूमी स्वयम हार्तों से अपने ये बाटे पूरी टोली को माखन खिलाए बड़ा नख़ट है नंद किशो उसे बड़ की उतारने के प्रेश को रुपा ना अब तक तो खंकी भी सबीज़ी ना ती तो बात भाली है दाओ तो मैं कुछ सायता करदू तादी वोडियों की सोपन में अपनी महिया का स्वर भी ना पैचाने दोस्ट बूरे फसे देख क्या रही हो चाची अपने खाना को ऐसे ही लटके रहने दोगी अपने बिलिए अरे? कऩ। तू ? किती अच्छी हो चाची और किती बनसाली भी हो आपने अपने काना को गिरने से बचा लेओ आज जादी अदुचित कहती है चाची पूरे गोकुल में आपसे अच्छा कोई है ना अच्छा और गोकुल ही क्यूं मैं तो कहता हूँ पूरे ब्रज में आपसे बस बस पहले माखन चुरायो अब मुझे माखन लगा रहो है पर तु बचना पाएगो काना तुझे अभी सीधा जीजी के पास लेके जाऊंगी वै जाटी आप चाट्के और सावेत्री बॉसी जैसे मुझ पर आरोफ लगा रही हो परोफ छोड़के एक बार मेरी और देखो तो सही पताओ मैं तब भूला भला चोड़ी कर सकता हूँ क्या पैदो वो सुचवल कि साइता कर रहा था चाची उसने कही थी कि उसको आजकल माखन ना मिल तो पासे से लिया उचे क्यों पशार हो गाना कासेंगे तो वो उसल वो देखो आप दोनों सो रहे थे ना चाची इसलिए वीवर सो कर हमें अपने आप मागन निकाननों पड़ो अरे अरे रो मत काना मैं तुछ टाट नहीं रहे थी चल बस चुप हो जाए मागन का पात्र जो सदे वाव में छुपा के रत्ती हो वो मुझे रहे दोगे चाची मागन के उस पात्र के बारे में इससे कैसे पता चाथ ना दो कि तुम्हें जा रहूं मैं अच्छा रूखो मैं अभी लाती हूँ सही क्या रहे थे नंदराज मैंने इत्ता समझायो इने इन पर तो कोई प्रभावी न पड़ो प्रभावती भी लगतो एंसमने ना निर्णे ले लियो है अब मैं जाओं अब मैं जाओं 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 तेरु इतो साहस मेरी आप को कि साम्ने ओम्हें कॉरायो जाओं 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 कर दो कर दो